नमस्कार मित्रों, nai krishi darshan में आपका स्वागत। इस वीडियो में हम जानेंगे कि गायों में कौन कौन सी समस्याएं होती है, क्योंकि बहुत सारी गायों में समस्या होती है रिपीट। किस तरह रख रखाव किया जाए कि गायों में जो है कंसीव करने की समस्या ना हो, कैसे हम डेयरी फार्म को सफलतापूर्वक चला सकते हैं, गायों में कौन कौन सी समस्याएं होती है, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में डॉक्टर चंदन यादव हैं जो बलिया जिले से ही हैं, इनसे हम विस्तृत जो है जानकारी लेंगे। उसके पहले मैं कहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई और छोटी से छोटी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलता रहे। नमस्कार सर।
नमस्कार, डॉक्टर चंदन यादव बायफ में कार्यरत हूँ।
जी जी।
मेरा सेंटर सोबंथा नरही लक्ष्मणपुर बलिया उत्तर प्रदेश।
जी।
नौ सालों से कार्यरत हैं इस क्षेत्र में।
जी जी। कहाँ से ट्रेनिंग लिए थे सर?
मेरा ट्रेनिंग झारखंड रांची में हुआ था।
जी जी। नौ साल हो गया सर, काफ़ी आपको ज़्यादा इस डेयरी सेक्टर में अनुभव है।
जी सर।
तो गायों में एक समस्या होता है रिपीट की, बार सीमन दिया जाता है लेकिन कंसीव नहीं कर पाती है, तो क्या कारण होता है कि गायों में बार बार रिपीट की समस्या होती है?
जी सर। जी जी सर, वजह यह है कि खान पान पे विशेष ध्यान दिया दिया से खली चोकर वगैरह खरीद करके खिलाते हैं।
जी जी।
उन लोगों को अपना घर का जो भी अनाज है उसको खिलाया जाए, घर का चूनी चोकर जो भी है उसको खिलाया जाए तो अच्छा रिस्पांस मिलेगा।
जी जी।
समय समय से डिवर्मिंग कराया जाए तो रिपीट ब्रीडर की समस्या कम होगी।
जी जी।
मिनरल मिक्सचर साथ में दिया जाए, समय समय से देना बहुत ज़रूरी होता है।
जी जी जी। तो इसी कारण से रिपीट करती है गाय।
जी सर।
अगर बार बार रिपीट करती है तो उस परिस्थिति में हमारे किसान भाई क्या करेंगे सर?
उस परिस्थिति में समय से डिवर्मिंग कराया जाए, खान पान पे विशेष ध्यान दिया जाए, अच्छे सीमेंट डालने के लिए अच्छे डॉक्टर को चुनिंदा किया जाए, अच्छे नस्ल के सीमेंट का यूज किया जाए।
जी। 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 तो आपके पास कौन कौन सा सीमन उपलब्ध रहता है सर?
हमारे पास सर बायफ का सारा सीमेंट उपलब्ध है।
हम्म।
सक्सेस सीमेंट हो, साधारण सीमेंट हो, हर नस्ल के सीमेंट उपलब्ध हैं।
जी। बायफ में हर नस्ल का सीमन उपलब्ध है आपके यहाँ।
जी सर।
और सिक्स सीमन में कौन कौन नस्ल का आ गया है बायफ में?
साहिवाल में, गिर में और मुर्रा भैंस में भी आ गया है।
जी। तो आपके पास उपलब्ध रहता है, तो कहाँ कहाँ तक उपलब्ध करा सकते हैं सर?
जी उपलब्ध है। बलिया के अंदर कहीं भी उपलब्ध करा सकते हैं सर।
तो आना पड़ेगा या आपको कैसे?
आना भी पड़ सकता है, नहीं आएंगे तो हम भिजवा भी सकते हैं।
बहुत सारे लोग सर सीमन पर ध्यान नहीं देते हैं, कोई भी सीमन लोकल भी सीमन होता है डलवा देते हैं और उसका जब रिजल्ट आता है तो वो गाय हो या भैंस हो काफ़ी जो है कम दूध देती है।
जी जी सर।
तो कैसे जो है इसको इम्प्रूव किया जाए सर?
उसमें पढ़े लोगों पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत है सर।
जी जी।
सीमेंट के बारे में डॉक्टर से अच्छा संपर्क करें, उसके बारे में अच्छा से जानकारी लें और डॉक्टर के माध्यम से ही उसको आदान प्रदान किया जाए, एक जगह से दूसरे जगह लिए ले जाया जाए, नहीं तो उसमें धोखाधड़ी भी हो रहा है सर।
जी। जी जी। सीमन तो सर ज़्यादा कॉस्टली पड़ता होगा कि ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है?
बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है सर, थोड़ा कॉस्टली पड़ता है लेकिन बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है।
जी जी।
इसलिए कि साधारण सीमेंट भी देखा जाए तो दो सौ तीन सौ का लमसम पड़ रहा है।
जी जी जी।
इसमें बछिया वगैरह की गारंटी नहीं है। उसमें शॉर्टेज सीमेंट में फ़ायदा है कि हज़ार बारह सौ में आपका काम हो जा रहा है।
जी।
तो बहुत अभी तो शुरुआत में लगेगा कि ये बहुत कॉस्टली है, लेकिन जब बच्चा आ जाता है सर तो लगता है कि बहुत अच्छा है।
जी। जी जी जी। क्योंकि जो साधारण बच्चे आएंगे उनको भी खिलाने पिलाने में मेहनत उतना ही है।
उतना ही मेहनत है सर, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मेहनत उतना ही है, खिलाना उतना ही है, दूध ज़्यादा दूना है, नस्ल सुधार से यही फ़ायदा है।
जी जी। जी जी। और एक समस्या होती है सर गायों में जेर फंसने की, बच्चा तो दे देती है, जेर फंस जाता है, वो क्या कारण होता है जेर फंसने का?
जी जी। सबसे बड़ा कारण है सर कैल्शियम की कमी। बॉडी में जब कैल्शियम की कमी होगी तो जेर फंस सकता है।
जी जी।
तो इस पर विशेष ध्यान दे, पशुपा पशुपालक को यह ध्यान ध्यान देना चाहिए कि <clears throat> बच्चा देने से एक माह पहले खान पान पे विशेष ध्यान देना पड़ता है ताकि उसमें किसी भी मल्टीविटामिन की कमी ना हो।
जी। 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 जी।
बॉडी के अंदर किसी भी तरह की मल्टीविटामिन की कमी होगी, जा खास करके कैल्शियम की कमी होगी तो जेर फंसने के ज़्यादा चांस होते हैं।
जी।
मिल्क फीवर भी सर कैल्शियम की कमी से ही होता है, इसलिए कई रोगों का निदान है।
जी जी।
यदि हर तरह के मल्टीविटामिन दिया जाए पशुपालक को, पशुपालक दे सकते हैं तो हर तरह के मल्टीविटामिन उपलब्ध कराएं और अपने जानवर को खिलाएं ताकि किसी प्रकार की समस्या ना हो।
जी। जी। और डिवार्मिंग कराना कितना ज़रूरी है सर?
डिवर्मिंग कराना सर सख्त ज़रूरी है। हर तीन से चार माह पे जानवर को दिया जाना चाहिए, इसलिए कि वो चारा दाना जो खाती हैं सब वो शुद्ध नहीं होता है।
जी जी।
देखा जाए तो चारा जो भी खा रहे हैं, रासायनिक जो भी खादें यूज हो रही हैं, उसको ना धोना है ना कुछ करना है, तो चारा ऐसे ही लोग खिलाते हैं, जैसे तैसे काट के लाए खिला दिए।
जी जी।
तो इसलिए ज़रूरी है कि डिवर्मिंग कराना समय समय से ज़रूरी है।
अस्सी परसेंट से ज़्यादा जो dairy फार्म है वहाँ पर सालों भर हरा चारा नहीं मिल पाता है,
नहीं मिल पाता है सर, तो इसलिए मिनरल मिक्सचर की ज़रूरत होती है।
तो हरा चारा की पूर्ति कर देता है वो।
जी, पूर्ति कर देगा।
अगर मान लीजिए सर गाय होती है कि गाय जो है फर्स्ट, मान लीजिए फर्स्ट या सेकंड लैक्टेशन में दूध सही दी, और जब दूसरी या तीसरी बार बच्चा देती है तो एकाएक दूध कम हो जाता है, उसके उसके पीछे क्या कारण होता है?
जी। उसका पीछे कारण है सर कि डिवर्मिंग समय से कराया जाए और समय समय से मिनरल मिक्सचर हर समय उसको पचास पचास ग्राम हर गाय को समय समय से देना अनिवार्य होता है।
जी। जी। गर्मियों में क्या विशेष सावधानी बरतना चाहिए सर गायों में या भैंसों में?
गर्मियों में सर जानवर को उस जगह पर रखें जहाँ ठंडा वातावरण हो, यदि न हो तो वहाँ पे पंखा वगैरह की व्यवस्था किया जाए।
जी।
इस तरह की सारी व्यवस्थाएं जानवर को किया जा सकता है, साधारण रूप से किया जा सकता है, थोड़ा सा खर्च में किया जा सकता है, लेकिन पशुपालक नहीं ध्यान देगा तो वही सारी समस्या आती है।
जी जी।
हीट स्ट्रोक की समस्या इसी वजह से आती है, गर्मी की वजह से आती है। पशुपालक ऐसे बांध देंगे, जहाँ तहाँ पड़ी रहेगी तो वो धूप में पड़ी रहती है तो हीट स्ट्रोक की केस में चली जाती है।
जी।
पशुपालक एक ही बार डेयरी चलाने के लिए दस बारह गाय चाहे बीस गाय रख लेता है, उसका व्यवस्था सही ढंग से नहीं कर पाता है।
जी जी।
इसलिए पशुपालक को चाहिए कि डेयरी चलाने से पहले एक ही गाय का व्यवस्था करे, दो गाय का व्यवस्था करे, उसका पूरा व्यवस्था कर ले, उसके बाद धीरे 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 उसका ग्रोथ करने का काम करे तो वो सक्सेस हो सकता है।
जी। जी। अब दूध की मार्केट की भी समस्या होती है सर।
जी, दूध की मार्केट की भी समस्या होती है। किसी भी बिजनेस करने के लिए सर पशुपालक को ये चाहिए कि पूरा उसके बारे में जानकारी कर ले, उसके बाद ही उस बिजनेस को चालू किया जाए तो बेटर रहेगा।
जी जी। जी जी। इस बछिया के बारे में सर बता दीजिए आप।
जी सर, ये बछिया है, ये गाय है।
जी। जी।
ये गाय को सक्सेस सीमेंट डाला गया था।
जी जी।
सक्सेस सीमेंट से ये बछिया आई है।
जी।
ये बछिया किस्मत बुल की है, बायफ का जो किस्मत बुल है उसी की ये बछिया है।
जी जी जी। तो क्या कॉस्ट पड़ जाता है सर जो सेक्स?
सर सक्सेस सीमेंट का कॉस्ट पड़ जाता है हज़ार बारह सौ में भी आ रहा है कि साहिवाल में भी आ रहा है, गिर में भी आ रहा है और भैंस में मुर्रा का भी आ रहा है।
जी। का जनरल सीमन लगवाना चाहता है तो उसका क्या कॉस्ट पड़ता है बाय?
उसका कॉस्ट लमसम दो सौ का करीब पड़ता है सर।
दो सौ, वो भी तो अच्छा होगा भले कि जी।
जी सर, वो भी अच्छा है सर, वो भी अच्छा है, उसमें वो कमी नहीं है, वो भी नस्ल सुधार के लिए है, उसका भी बच्चा अच्छे अच्छे होते हैं।
जी जी। और तो नसीब के ऊपर है कि आपके पास बच्छा बाछा आ रहा है कि बछिया आ रही है।
हाँ हाँ जी सर, जी सर। उसमें पचास पचास परसेंट होता है, इसमें सक्सेस सीमेंट में होता है कि नब्बे से पंचानवे परसेंट बछिया ही होगी।
बछिया ही हो। जी, तो मुरा में भी आया है सर सेक्स सीमन?
जी मुर्रा पे भी आ गया है, उपलब्ध है, हमारे यहाँ भी उपलब्ध है सर।
उसका भी जी जी, तो कॉस्ट उसका सेम है।
वही सेम है सर, हज़ार बारह सौ के करीब है।
तो चलिए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा किए सर, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद।